नमस्कार दोस्तों, welcome to Disha's classes. तो हम लोग Test Series कर रहे थे राजस्थान से रिलेटेड करंट अफेयर की Test Series. इसी श्रृंखला में आज हम पर्यावरण और पारिस्थितिकी से रिलेटेड सवाल करेंगे और ये जो सवाल है ये बार-बार रिपीटेड सवाल है और 100% इसमें से कोई ना कोई सवाल ऐसा होगा जो रिपीट होगा ही होगा एग्जाम में। अगर आप पुराने पेपर्स देखेंगे तो आपको ये सवाल उनमें भी मिलेंगे और अभी जो पेपर्स हो रहे हैं उनमें भी ये सवाल आ रहे हैं, क्योंकि ये इस तरह के सवाल हैं कि इनका कोई डाटा वगैरह चेंज नहीं होता है, बार-बार इसको पूछा जाता है। तो चलिए हम पर्यावरण और परिस्थिति के सवाल करते हैं और ये हमारी Test Series का फर्स्ट पार्ट है। स्टार्ट करते हैं अपने पहले सवाल से हम लोग। प्राकृतिक संतुलन के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता सर्वाधिक उपयुक्त मानी गई है। ठीक है, जो गैसेस के हम कंपोजिशन पढ़ते हैं उसके अंदर कंसंट्रेशन कितना है, सांद्रता मीन्स कंसंट्रेशन कितना है, वह सवाल है ये। अब देखिए यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है, अक्सर आप प्रतिशत में पढ़ते हैं, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड के आप प्रतिशत में पढ़ते हैं तो आप पढ़ते हैं 0.03% और ये अक्सर पूछा जाता है कि कार्बन डाइऑक्साइड कितनी है गैसेस कंपोजिशन में, तो 0.03%। लेकिन यहाँ किस में पूछ ली, पीपीएम, और ये पीपीएम का मतलब क्या है, पार्ट पर मिलियन। ठीक है, पीपीएम का मतलब है पार्ट पर मिलियन और यहाँ पर जो हमारा सही आंसर है वो है 278 ppm। तो याद रखना, अगर नॉर्मली परसेंटेज में पूछे तो 0.03% कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता और अगर आपसे ppm में पूछे तो 278 ppm। ठीक है, नेक्स्ट देखिए अगला सवाल है, इंडोर वायु प्रदूषण का सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रदूषक निम्नलिखित में से कौन होता है? तो देखिए अब क्या चल रहा है, पेंडेमिक की प्रॉब्लम चल रही है, सभी लोग कहाँ पर हैं, घर पे हैं, हम लोग लॉकडाउन के अंदर हैं, हम सभी घर में रह रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है ये सवाल इसलिए भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि घर में हम लोग वायु प्रदूषण जो है, इंडोर वायु प्रदूषण क्यों नाम दिया इसको, बिकॉज इतने सारे लोग हैं वो प्रॉपर बाहर की हवा के संपर्क में नहीं आ पा रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग छत पे चले गए, इधर चले गए, लेकिन जो एक प्रॉपर तरीके से बाहर निकलते हैं वो नहीं निकल पा रहे हैं, वॉक पे जाना या किसी भी चीज़ पे। तो इसके अंदर है इंडोर वायु प्रदूषण का सबसे महत्वपूर्ण प्रदूषक निम्नलिखित में से कौन है, तो इसके अंदर आपका जो सही आंसर है वो है रेडॉन। ठीक है, ये एक नॉन एक्टिव गैस है, जो ये रेडॉन है ये एक अक्रिय नॉन एक्टिव गैस है। जैसे आप पढ़ते हैं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड तो CO2, carbon monoxide CO, वैसे ही इसका जो सूत्र है वो क्या है, आर एन। ठीक है, आर एन। तो ये एक अक्रिय गैस है, नॉन एक्टिव गैस है और इंडोर होने के कारण, कोरोना के कारण लॉकडाउन है, इसलिए ये ज़्यादा चर्चित जो इंडोर पॉपुलेशन है उसके अंदर, उस पॉल्यूशन के अंदर इंडोर वायु प्रदूषण में इसका नाम आया है और इम्पॉर्टेंट सवाल भी है। नेक्स्ट देखिए अगला सवाल है, भारतीय संसद द्वारा जैव विविधता अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? ठीक है, तो ये रिपीटेड सवाल ही आते रहते हैं। इसका जो आंसर है वो क्या है, डी, 2002, 11 दिसंबर 2002, ठीक है, 11 दिसंबर 2002। नेक्स्ट देखिए अगला सवाल। अगला सवाल है, भारत की किस नदी को जैविक मरुस्थल कहा गया है? बार बार पूछा जाता है ये सवाल अक्सर। तो अब देखिए जैविक मरुस्थल की बात हो रही है, इसका जो सही आंसर है वो है डी, दामोदर, ठीक है, दामोदर है इसका सही आंसर। नेक्स्ट देखिए अगला सवाल, भारत में आपदा प्रबंधन अधिनियम, ठीक है, भारत के अंदर आपसे पूछा गया है कि आपदा प्रबंधन अधिनियम कब अधिनियमित किया गया था, ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वो है 2005, 23 दिसंबर, 23 दिसंबर 2005 इसका सही आंसर है। एक चीज़ और ध्यान में रखना, ये क्यों इम्पोर्टेंट है आपदा प्रबंधन, बिकॉज आप एक चीज़ ध्यान में रखिए, अभी जो है आपको पता ही है कि भारत के अंदर क्या है, साइक्लोन के लिए अलर्ट किया गया है, तो आपदा प्रबंधन से बार-बार चीज़ें पूछी जाती है। ये तो है अधिनियम, एक आपको ध्यान में रखना है आपदा प्रबंधन पर राष्ट्रीय नीति, ठीक है, ये है अधिनियम, और आपदा प्रबंधन पर राष्ट्रीय नीति जो है वो 2009 में आई थी, तो वो भी मेंशन कर देंगे आने वाली Test Series में वो सवाल भी, बट कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं तो आपको कोरिलेट करके भी पढ़ना आना चाहिए। नेक्स्ट देखिए अगला सवाल क्या है, भारत में जैव विविधता की दृष्टि से कितने हॉटस्पॉट हैं? सामान्य सवाल बार बार पूछा भी जाता है, तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, चार। कौन कौन से नाम है? पूर्वी हिमालय, अगर आप नोट कर रहे हैं तो नोट कर लें, पहला पूर्वी हिमालय, दूसरा पश्चिमी घाट, तीसरा है इंडो बर्मा और चौथा है सुंडालैंड, ठीक है, चारों हैं जैव विविधता के भारत के अंतर्गत हॉटस्पॉट। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है बायोगैस का मुख्य घटक है, ठीक है, बायोगैस का मुख्य घटक, इस तरह के सवाल अक्सर पूछे जाते हैं, तो इसके अंदर आपका सही आंसर है ए, मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। आप लोगों को इसके फॉर्मूलाज भी पता होने चाहिए, जैसे मीथेन सी एच फोर, ठीक है, और कार्बन डाइऑक्साइड नौ सौ कॉमन है, सी ओ टू सभी को पता ही है। अगला देखिए, अगला सवाल क्या है, अगला सवाल है सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक है। अब सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक क्यों इंपॉर्टेंट हो सकता है? पेंडेमिक की प्रॉब्लम चल रही है किसके कारण? कोरोना के कारण। कोरोना की वजह से अगर किसी का सबसे जो ऑर्गन है वो इफेक्ट करता है ह्यूमन ऑर्गन, तो वो लंग्स हैं, और ये जो सिगरेट है उससे रिलेट करता हुआ सवाल है, तो सिगरेट के धुएं में मुख्य प्रदूषक कौन सा है? तो अगर आपसे ये सवाल पूछा जाता है तो इसका सही आंसर है A, carbon monoxide plus benzene. तो कार्बन मोनोऑक्साइड सी ओ, ठीक है, और प्लस आपसे पूछा जाए बेंजीन, तो बेंजीन सी सिक्स H six. ठीक है, फॉर्मूलाज भी याद रखने चाहिए आपको ताकि इजी हो जाता है। अगला सवाल देखिए, अगला है भारत सरकार द्वारा केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी? ठीक है, तो इसका आंसर है सी 1985, फरवरी 1985 में केंद्रीय गंगा प्राधिकरण की स्थापना की गई थी। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है हमारा वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? ठीक है, वन संरक्षण, ये सवाल किस चीज़ के बारे में पूछा गया है? वन संरक्षण के बारे में। इसका सही आंसर क्या है हमारा? वो है डी 1986। लेकिन अगर आपसे यहाँ पर जल के बारे में पूछ लिया जाए तो, अगर आपसे जल प्रदूषण नियंत्रण एवं निवारण अधिनियम पूछ लिया जाए तो आपका आंसर होगा 1974। अगर जल की जगह वायु संरक्षण जो है नियंत्रण निवारण अधिनियम पूछ लिया जाए आपसे तो, तो वायु अगर आएगा तो आपका आंसर होगा 1981। तो इम्पॉर्टेंट है, जब भी आप सवाल पढ़ें उससे रिलेट करते हुए सवालों को ज़रूर ध्यान में रखें। और इसी तरह से RPSC भी अप्रोच रखती है एग्जाम के अंदर, आपको को रिलेट करके चीज़ें पूछी जाती है। तो वन याद रखा है 1986 जल प्रदूषण नियंत्रण निवारण अधिनियम, 1974 वायु प्रदूषण नियंत्रण एवं निवारण अधिनियम 1981। तो ये तीनों आपने ध्यान में रखना है। अगला सवाल देखिए क्या है, औद्योगिक मलबे में सर्वाधिक रासायनिक प्रदूषण। ठीक है, प्रदूषण तो आपने पढ़े, ये कौन सा है? रासायनिक। जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, वन प्रदूषण, ये कौन सा है? रासायनिक प्रदूषण। रासायनिक प्रदूषण किस उद्योग से होता है? तो अब इसके अंदर आपके पास चार ऑप्शन, इस्पात, सूती कपड़ा उद्योग, चमड़ा उद्योग और कागज। लेकिन अगर बात की जाए केमिकल वाले की तो इसमें सबसे ज़्यादा अगर हम देखते हैं तो चमड़ा उद्योग। ठीक है, और चमड़ा उद्योग जो है आपके कानपुर चमड़ा उद्योग से सर्वाधिक जो है प्रदूषण होता है, इसीलिए उसको सर्वाधिक प्रदूषित शहर भी घोषित किया गया है। तो ये जो आपके कुछ सवाल हैं पर्यावरण और परिस्थिति से रिलेटेड सवाल हैं। दूसरी चीज़, इस Test Series को भी हम इसी तरह से चलाएंगे, तो Environment से रिलेटेड करेंगे, पॉलिटी, राजस्थान Geography, सभी सारी Test Series हम करेंगे ताकि बार-बार रिपीट होने वाले सवाल और कुछ जो इम्पोर्टेंट हैं जो आजकल चर्चा में वो सवाल, वो सभी हम लेते हुए चलेंगे। आपको इजी रहे इसलिए लास्ट में ये आंसर की भी आपके लिए दे दिए। ठीक है, ये पूरी आंसर की जो है आपको यहाँ पर मिल जाएगी। ये देखिए, आप इसको आराम से देख सकते हैं, आपको अपना खुद का आप टेस्ट कर सकते हैं इसके अंदर। और राजस्थान आर्थिक समीक्षा, बजट से रिलेटेड सारे सवाल आपको इसके अंतर्गत मिल जाएंगे। दूसरी चीज़ ये, हमारा व्हाट्सएप ग्रुप पे नंबर है, उसमें आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आप सब्सक्राइब करिए चैनल को, रोज़ सुबह आपको आठ बजे ये Test Series मिल जाएगी। आप चैनल भी है, आपके टेलीग्राम का चैनल भी है, दिशा's क्लासेस जो है RPSC बाय दिशा, तो वहाँ पे भी आपको PDF भी मिल जाएगी। तो आप पढ़िए और वीडियो पूरा देखें, क्योंकि बीच-बीच में मैं इंपॉर्टेंट चीज़ें बोलती हूँ, जैसे पीपीएम हमने पढ़ा, पार्ट पर मिलियन है ना, नॉर्मली सांद्रता के बारे में यही परसेंटेज ही जानते हैं आप। अब रेडॉन है तो रेडॉन क्या है, एक नॉन एक्टिव गैस है, तो हर चीज़ लिखी नहीं जाती। तो आप पूरा जो वीडियो है ढंग से पढ़ें ताकि आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी जानकारी मिल सके। चलिए इसी श्रृंखला को हम जारी रखेंगे। धन्यवाद।